मेरा नाम सौरव और SQL सीरीज के इस वीडियो में आज हम सिखेंगे SQL like clause का इस्तमाल तो हम क्यों करते हैं SQL like clause का इस्तमाल तो basically simple भाष्चा में मैं अगर आपको बता हूँ तो like clause is used to search to search something for example आप किसी भी website पर कुछ भी search करते हो जैसे आफ लिपकाट पे गए या फिर एमाजन पे गए वहां पे search कुछ प्रोडक्ट आप search कर रहे हो तो कुछ भी आपने लिखा और लिखने के बाद अपने इंटर की प्रेस किया तो वह क्या करता है जो भी उससे similar प्रोडक्ट है उसका रिजल्ट निकल के आ जाता है तो background में इससे इसके पीछे में SQL queries कैसे fire होता है like clause के through fire होता है तो चलिए सीख लेते कि कैसे like clause काम करता है actual में तो the SQL like clause is used to compare a value to similar values using wild card operators तो values को compare करता है for example आपने कुछ keyword लिखा है तो उस keyword को database में जो values मौजूद है उससे compare करेगा और अगर match हो गया तो आपको उस row को या फिर आपका जो result जरूरत है आपको result आपको दे देगा ठीक है तो wild card operators के through यह काम करता है तो there are two wild cards used in conjunction with the like operator तो दो operator दो wild cards है first है the percentage sign and the second है underscored sign यह underscored sign आपको मिल जाएगा आपके keyboard में plus sign के एकदम बाजू में आपको मिल जाएगा आपको shift की दबाना है और वो की underscored वाला की press करना है तो underscored आपको मिल जाएगा तो percent sign हम use करेंगे and underscored sign हम use करेंगे like keyword के साथ तो हम direct example देखते हैं कि कैसे यह चीज काम होता है तो for example हमारे पास यह table है और इस table में हम कुछ query perform करेंगे और हम एकदम syntax नहीं देखते हैं एकदम direct queries चला के आपको बताते हैं कि कैसे काम करता है तो एकदम direct question पे चले जाते हैं क्योंकि बहुत सारा queries हम देखने वाले हैं employee नाम का table है id name age address salary यह attribute है ठीक है और हम यहाँ पर name को search करेंगे और तरह तरह के way में search करेंगे बहुत सारे way में names को search करेंगे name के उपर search करेंगे यहाँ ठीक है तो पहला query है find the employee records whose name starts with S तो हमें उन employees का records निकालना है जिनका name start होता है इस से starting में S आएगा ठीक है तो इसके लिए हम क्या लिखेंगे पहला जो लिखेंगे पहला तो बहुत simple है select star from employee उसके बाद लिखेंगे वेर नेम लाइक देखिए वेर नेम लाइक और इन्वाइट कॉमा के अंदर इस परसेंटेस अब इसका मतलब क्या है देखिए देहां से समझिए select star from employee से आपका क्या होगा पूरा employee का table आपके पास आ जाएगा उसके बाद हम where clause लगा रहे है where condition दे रहे कि जहाँ पे name like name कैसा होना चाहिए यह like keyword name के बाद आएगा जो attribute आपको सर्च करना है उस attribute का नाम name name like और single quotes के अंदर s percentage s percentage हम क्यों लिख रहे है देखिए पहला word हमको s चाहिए इसलिए हम लिख रहे है s उसके बाद percentage मतलब इसके बाद जो भी जितना भी वर्ड लेना चाहिए जो भी हो जो कुछ जो हमें फरक नहीं पड़ता इसलिए वहां पे हम percentage दे रहे है पहला word s है तो इसलिए पहले हम s लिख रहे है तो यह लिखे semi-colon देके enter जब हम प्रेस करेंगे तो जो जो नाम इस से start होता है उसका असर आपकर रिजल्ट में आ जाएगा वह टेविल आपके समने होगा ठीक है तो select star from employee where name like s percentage इस percentage को invite कोमा के अंदर second देखते find the employee records whose name ends with you तो हमें उन employee का records find करना है हमें पूरा record चाहिए किनका जिनका नाम you से end होता है तो इसके लिए हम क्या करेंगे देखिए पिछले में हमने क्या किया था हमें पहले इस चाहिए था इसलिए हमने पहले इस लिखा इसमें हमें क्या हमें last ने में यूः चाहिए तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर सिंपल percent you लिखेंगे क्यूंकि हमें last ने इस यूः चाहिए और आगे कुछ भी हो सकता है चली हम् us in Ivan With a वेर नेम लाइक परसेंट यू क्योंकि यू हमें लास्ट में चाहिए और यू के पहले कुछ भी हो सकता है तो जहां पे भी ये कुछ भी हो सकता है वहां पे हम परसेंटेज दे दिये अब आप खुछ से और भी क्वैरिस को सोचे और कोशिश कीजे बनाना ठीक है तो इसका क्या आजाएगा देखे जो जो नेम लास्ट में यू से एंड होता है वो नेम हमारे पास उसका रेकॉर्ड हमारे पास आ गया यह सोनु यहां पर यू से एंड होता है तो लास्ट में है तो परसेंट यू फास्ट परसेंट और उसके बाद जो भी की है आपको वो देना जो तो नेक्स्ट क्वेरी है, find the employee records whose name starts with vik, तो उन employees का में record देखना है, जिनका name starts होता है vik से, तो यहाँ वीडियो को pause करके, खुद एक बार सोचो, होप आपको, आप कर सकते हो यह, तो simply जो name start होता है vik से, मतलब हमें क्या है, यहाँ पे clause लिखना पड़ेगा, where name like vik, उसके बाद percentage देना पड़ेगा, simply, तो select start from employee, employee tables हम select करेंगे, where name like, percentage में invite कोमा के अंदर, vik उसके बाद percentage, तो इसका result आजाएगा, देखिए, name जिसका start होता है vik से, जिनका, जिन भी लोग, जो भी लोग है, यहाँ पे सिर्फ एक लोग, एक आदमी है, जिनका नाम start होता है vik से, तो यह second वाल अरो, उठके आ गया, उनका records, next query देखते है, the finds the employee records, whose name ends with rav, तो उन employee का में record चाहिए, जिनका name ends होता है rav से, मतलब यहाँ पे हम करेंगे, percentage को आगे लगाएंगे, और जो key है, उसको पीछे लगाएंगे, तो simply, select star from employee, where name like percentage rav, पहले percentage क्यूंकि हमें last में rav चाहिए, तो पहले कुछ भी हो सकता है, कुछ हो सकता है, इसके जगा percentage, और last में rav, ठीक है, चलिए, semicolon देते हैं, enter करते हैं, उसके बाद आपको result मिल जाएगा, देखे, जिन जिनका name rav से end होता है, उनका result आपके सामने है, sort of और got off, next देखते है, find the employee records, whose name has ura, तो हमें यह बहुत important है, और हम जब coding करते हैं, यह search query, हम बहुत बार लिखते है, search result का मतलबी होता है, यह वाला query, find the employee records whose name has ura, तो हमें उन employees का records चाहिए, जिनका name में कहीं भी ura है, ura at anywhere, आगे, पीछे, middle पे, कहीं पे भी हो सकता है, बस ura होना चाहिए, उनके नाम पे, यह matter नहीं करता, कि आगे है, या पीछे है, या middle पे है, कहीं पे भी हो सकता है, बस ura होना चाहिए, ऐसा नहीं कि ra u, a, r, u, ऐसा नहीं, u, उसके बाद r, उसके बाद a, इसी क्रम में होना चाहिए, और यह name पे कहीं पे भी होगा, तो वो वहाँ से data को fetch कर लेगा, उस data को वो fetch कर लेगा, simple, तो इसका हम query कैसे लिखें हैंगे, select star from employee, where name like percentage, invite कॉमा के अंदर percentage, ura percentage, इसका मतलब यह होता है, कि आगे कुछ भी हो सकता है, पीछे कुछ भी हो सकता है, और ura, middle पे भी हो सकता है, और आगे भी हो सकता है, पीछे भी हो सकता है, यह percentage, की percentage, इसका मतलब यह होता है, यह जो keyword है, यह आगे हो सकता है, पीछे हो सकता है, middle पे हो सकता है, कहीं पे भी हो सकता है, वो नाम के अंदर बस होना चाहिए, उस नाम के अंदर बस होना चाहिए, matter नहीं करता, आगे है, या पीछे है, या middle पे है, ठीक है, तो percentage की का नाम, फिर percentage, enter देंगे, तो u, r, a, देखिए, सवरफ के अंदर यू, सवरफ के अंदर यू, आर ए है तो इस नाम का data को फेच किया, गौरफ के अंदर भी यू, आर ए ये तीनो वर्ट है तो इस नाम को भी फेच किया, ठीक है? तो यह बहुत important query है, तो next और एक important चीज़ देखते है, find the employee records whose name has um at second position, ध्यान से पढ़ीगा, इस्तमाल करेंगे Find the employee records whose name has UM at second position हमको यहाँ पर position भी mention किया जा रहा है कि UM होगा और वो second position में होगा U के बाद M और वो भी पहला अक्षर कुछ भी हो सकता है पहला अक्षर कुछ भी हो सकता है लेकिन पहला अक्षर के बाद ही होगा UM यह नहीं कि पहले तीन अक्षर या चार अक्षर के बाद UM नहीं पहला अक्षर जो होगा होगा उसके बाद ही UM हमको लिखना है यहाँ पे हम underscote की इस्तमाल करेंगे तो देखिए हम क्या लिखेंगे select star from employee उसके बाद हम क्या लिखेंगे where name like invite कॉमा के अंदर underscore UM percentage देखिए इसका मतलब मैं आपको समझाता हूँ underscore क्यूं दिया क्यूंकि हमने specify कर दिया हमको पहला word पहला word second word होगा UM जो होगा वो second position में आएगा तो पहला word कुछ भी हो सकता है तो इसलिए हमने वहाँ पे underscore डाल दिया एक word होगा एक word होगा यह हमें पता है second position में है मतलब क्या उससे पहले एक word होगा इसके लिए हमने क्या क्या अंदर स्कोर डाला एक बार पहले उसके बाद UM लिखा और UM के बाद कुछ भी हो सकता है इसलिए percentage कुछ भी के लिए मतलब जितने चाहो आप उतना number हो सकता है उतना character हो सकता है UM के बाद इसलिए percentage लेकिन जान में रहिए गया क्योंकि यहां पे बोला गया है second position तो हमने पहले डाल दिया एक underscore अब जैसे इस underscore में कुछ भी character हो सकता है second में आएगा UM इसलिए देखिए यह पहला position और यह second position पे UM उसी तरह से अगर आपको यह बोला जाता कि UM होगा second position third position में तो आपको क्या करना होता तो आपको बहुत ही simple है यहां पे क्या लिखना परता underscore और एक underscore उसके बाद UM percentage तो UM क्या होगा third position में ठीक है तो इस तरह से चीजे काम करता है और इसका result क्या आए जागा देखिए इसका UM second position में एक ही वेक्ति का था तो यह प्रो आपको उठके आ गया ठीक है तो और भी बहुत सारा चीज है लेकिन आई होप के आप खुद से और भी ट्राइब कर सकते हो और भी आप सर्च करो tutorial point का website आप जाके देखो आप जस्ट गूगल करो के SQL tutorial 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 अट तो आपको tutorial points में से बहुत अच्छा अच्छा नोट्स मिल जाएगा और वहां से भी आप सीख सकते हो ठीक है तो होप आपको ये पूरा concept like मतलब search का ये पूरा concept clear हुआ होगा तो अगर कोई doubt है तो मुझे आप comment करके बता सकते हो और वीडियो का अच्छा लगा हो तो like करना चैनल को subscribe करना मत भूलना और subscribe करने के बाद जो bell icon आएगा उसे भी प्रेस कर देना ताकि मेरे नए वीडियो का notification आपको मिलता रहा है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में में इतना ही मैं मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई टेक क्यार टाटा